जहां पर Bishop के साथ मारपीट का विरोध किया जा रहा है। मसीही समाज के लोगों ने आईजी ऑफिस का घेराव किया। मामले में एफआईआर दर्ज नहीं होने से मसीही समाज बुरी तरीके से यहाँ पर नाराज है। मसीही समाज के लोग भारी संख्या में यहाँ पर मौजूद है। Bishop के साथ मारपीट का ये पूरा मामला है, जिस हंगामे की स्थिति बनी हुई थी, जिसके बाद भी लगातार ये मांग की जा रही थी, शिकायतें की जा रही थी कि अब तक आखिर कार्रवाई इस पर क्यों नहीं हो रही है, जांच पड़ताल इस पूरे मामले पर क्यों नहीं की जा रही है।
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह की। अभी जो आपने वीडियो देखा है, ये जो वीडियो है छत्तीसगढ़ का है, जहां पर जो मसीही लोग हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं, क्योंकि ऐसी बहुत सारी घटनाएं छत्तीसगढ़ में हुई है आ, जो कि एक आ, मसीही समाज को कहीं ना कहीं बदनाम करने का काम किया जा रहा है। झूठी झूठी आरोप वहां पर मसीही लोगों के ऊपर, पास्टरों के ऊपर लगाए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि Bishop सोमनाथ के साथ मारपीट हुआ है, पास्टर है, प्रभु की सेवा करते हैं, उनके साथ मारपीट हुआ है। उसके उसके बाद मसीही समाज ने इसका विरोध किया है और जो आरोप उनके ऊपर लगाए गए हैं उनको बताया कि ये बिल्कुल झूठे आरोप लगाए गए हैं। लगातार ही ये घटनाएं बढ़ती ही जा रही है। कृपया करके आप लोग प्रार्थना करें। मसीही समाज ने अपने ऊपर लगाए गए झूठे आरोपों को बताया निराधार। ये बिल्कुल आरोप जो लगा रहे हैं वो झूठे आरोप हैं। भिलाई Christian काउंसिल के सदस्यों ने 12 फरवरी को आयोजित एक पत्रकार वार्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि मसीह समाज शुरू से ही शांति प्रिय और दूसरों के लिए प्रार्थना और सेवा करने के नाम से जाना जाता है और वो करते भी है, दूसरों की भलाई चाहते हैं, दूसरों का अच्छाई चाहते हैं और वो हमेशा ही दूसरों के लिए प्रार्थना और सेवा करते हैं। उन्होंने ये कहा है कि 2020 से महीने से कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं और मसीही लोगों को बदनाम किया जा रहा है और उनके धर्म गुरु यानी कि पास्टरों और धर्म स्थलों को यानी कि चर्चों को तोड़ा जा रहा है, पीटा जा रहा है। इस प्रकार से उन्होंने कहा है। प्रभु यीशु मसीह एवं धार्मिक ग्रंथ अर्थात पवित्र बाइबल को बुरा भला बोलते हैं और लगातार प्रार्थना भवनों पर हमला किया जा रहा है, जिसकी मसीह समाज कड़ी निंदा करता है। इस प्रकार से प्रेस कॉन्फ्रेंस में मसीह समाज ने किया है और उनका विरोध किया है। दुर्ग जिले के 11 फरवरी को जो पास्टर के ऊपर हमला किया गया था, 13 फरवरी को पोटिया में Bishop सोमनाथ के साथ मारपीट हुई थी, उसका भी जिक्र करते हुए कहा है कि प्रदेश के अन्य जिलों में भी 4 वर्षों से लगभग सैकड़ों घटनाएं घट चुकी है। 575 से ज़्यादा शिकायतें पुलिस में दर्ज की गई है। इन सब बातों से मसीह समाज काफ़ी आहत हो चुका है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा ये संदेश दिया है कि जो पास्टर है वो सिवाय प्रेम व भाईचारे के संदेश के अलावा किसी भी प्रकार की अनैतिक कार्य कार्यों से सदैव दूर रहने के लिए कहते हैं, सदैव ऐसे कार्यों से दूर रहते हैं और आपसी भाईचारे का संदेश देते हैं। एक ज्ञापन जिला प्रशासन को भी सौंपा गया है। तो मेरे प्रियो, मसीह जो समाज है वो हमेशा भाईचारे प्रेम के साथ रहने के लिए लोगों को प्रोत्साहित करते हैं, लेकिन फिर भी मसीही लोगों के साथ बहुत सारे ऐसे बातों को हम देख सकते हैं। और कृपया करके प्रार्थना करें और हम सब विश्वास में मजबूत रहे, आगे बढ़े। आप सभी को जय मसीह की। प्रेज़।